Hello everyone and welcome to this session. और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन है और ये सेशन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो कि computer science ब्रांच से है। अगर आप प्लेसमेंट्स की तैयारी कर रहे हैं, इंटरव्यूज़ की तैयारी कर रहे हैं, तो कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि बार-बार अलग-अलग कंपनीज जो है इसको बार-बार पूछी जाती है। अ, जैसे कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम मैं यहाँ से देख रहा हूँ, उसको बोलते हैं Valid Parentheses, और ये फेसबुक में भी ये प्रॉब्लम आ चुकी है। कुछ अच्छे जो कंपनीज हैं वहाँ पर ये स्टेटमेंट जो है, ये प्रॉब्लम जो है वो कई बार यहाँ पर आ चुकी है। तो हम आज इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं एंड आई होप कि सेशन आपको अच्छा लगेगा। सेशन आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर सकते हैं। तो पहले इस वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं और देख सकते हैं प्रॉब्लम यहाँ पर क्या है। तो मैं स्टेटमेंट जो है मैं यहाँ से रीड करता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना रहे, ठीक है। तो यहाँ पर मेंशन है कि given a string S containing just characters, कुछ कैरेक्टर्स हैं जहां पर आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट है, क्लोजिंग ब्रैकेट है। यहाँ पर भी ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रैकेट जो है वो यहाँ पर मेंशन्ड है। आपको दे, देखना है कि कोई जो पैरेंथेसिस जो है वो वैलिड है कि नहीं है। जैसे मैं कुछ एग्जांपल्स आपको यहाँ से देता हूँ। Let us suppose आपके पास कुछ स्टेटमेंट है A plus B plus C maybe plus D, right. इस तरीके से आपने कुछ पैरेंथेसिस यहाँ से बनाई है। अब आपको देखोगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करते हैं और एग्जीक्यूट करने के लिए हमें देखना है कि पैरेंथेसिस जो है वो वैलिड है कि नहीं है। उसी तरीके से हम इन दोनों को वैलिड करते हैं कि या क्या इसका ओपनिंग ब्रैकेट और क्लोजिंग ब्रैकेट जो है वो वैलिड है, और उसी तरीके से यहाँ पर भी ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रैकेट वैलिड है। अगर वैलिड है तो वी कैन से यस, ये स्टेटमेंट इज परफेक्टली फाइन। लेकिन अगर कहीं पर कुछ ऐसा है, maybe you have opening bracket A plus C plus four और इस तरीके से कुछ ब्रैकेट आपने यहाँ से बना दी है, और मे बी फाइव और इस तरीके से पैरेंथेसिस आपके पास है। अगर आप देखोगे तो पैरेंथेसिस जो है वो यहाँ पर वैलिड नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो ओपनिंग ब्रैकेट है उसके बाद जो क्लोजिंग ब्रैकेट जो है वो सेम ब्रैकेट के अंदर ही होना चाहिए। यानी कि जो ऑर्डर है वो order is very important, right. क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे इन दोनों के बीच में यहाँ पर ये वाली जो ब्रैकेट है ओपनिंग हो गई, ये क्लोजिंग हो गई, लेकिन ये जो पैरेंथेसिस है वो दूसरे ब्रैकेट से बाहर जा रही है यहाँ से, राइट। तो वो पैरेंथेसिस जो है वैलिड नहीं है, तो उसको बोलते हैं Valid Parentheses. तो हमें देखना होता है कि स्टेटमेंट जो है, जो पैरेंथेसिस है वो वैलिड है या फिर नहीं है। अब कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो। तो बहुत ईजी एग्जाम्पल जो है मेंशन है यहाँ पर कि यहाँ पर ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रैकेट है, जैसे पैरेंथेसिस इज वैलिड। यहाँ पर भी ओपनिंग क्लोजिंग ब्रैकेट है, ओपनिंग क्लोजिंग है, ओपनिंग क्लोजिंग है, तो यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिस आल्सो वैलिड। लेकिन यहाँ पर ये ओपनिंग ब्रैकेट जो है इसके साथ साथ ये क्लोजिंग ब्रैकेट भी होनी चाहिए, लेकिन उसकी जगह पर ये दूसरे टाइप की वैलिड ब्रैकेट्स यहाँ पर गिवन है। तो यू कैन से कि ये जो पैरेंथेसिस है वो यहाँ पर वैलिड नहीं है।
तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे ईजी जो Data Structures हम लोग यूज करते हैं that is by using as stack. एक सिंपल एग्जांपल आपको देता हूँ, जैसे एक Valid Parentheses में एग्जांपल आपको दे रहा हूँ। Let us suppose आपके पास ए प्लस बी है, उसके पास सी है और ये आपके पास एक स्टेटमेंट है that is D. ठीक है, ये कुछ पैरेंथेसिस मैंने यहाँ से बना दी। अब इसको वैलिड करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम एक Data Structures को यूज करते हैं एज ए Stack, जिससे सबसे पहले अगर आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट आएगी तो हम उसको Stack में हम लोग यहाँ पर डाल देंगे। दूसरा एक ओपनिंग ब्रैकेट आएगी आपके पास, उसको भी हमने यहाँ पर Stack पे डाल दिया। फिर आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट है तो उसको भी हमने यहाँ पर Stack पे डाल दिया। अब कुछ स्टेटमेंट्स हमारे पास आ गई और जैसे ही आपके पास एक क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ पर आपके पास आ जाएगी, ठीक है, जैसे ही आपके पास क्लोजिंग ब्रैकेट आपके पास आएगी हम इसको Stack से रिमूव कर देंगे। उसी तरीके से जैसे ही हमारे पास दूसरी क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ पर आएगी हमने भी इसको Stack में हमने डाल दिया, रिमूव कर दिया। और उसी तरीके से यहाँ पर भी जो लास्ट क्लोजिंग ब्रैकेट है, जैसे आपके पास क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ पर आपके पास आएगी हम इसको Stack में डाल देंगे। और पूरी स्टेटमेंट देखने के बाद अगर आपका Stack जो है कंप्लीटली एम्प्टी है तो आप क्लियरली से कि जो पैरेंथेसिस है वो यहाँ से वैलिड है। लेकिन कुछ सारे और एग्जाम्पल हो सकते हैं जहाँ पर शायद ये वैलिड ना हो। तो एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ से देता हूँ। जैसे अगर कुछ स्टेटमेंट यहाँ से यूज कर रहा हूँ, यहाँ से maybe like A opening bracket plus D, maybe we have one more bracket here, right, maybe we have closing bracket, we have C और फिर आपके पास क्लोजिंग ब्रैकेट है, राइट। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इसका जो ऑर्डर है वो शायद यहाँ पर वैलिड नहीं रहेगा। तो उसको वैलिड करने के लिए हम लोग Stack को यूज करेंगे। तो आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट आया, Stack पे हम लोग डाल दो। उसी तरीके से दूसरा आपके पास एक ओपनिंग ब्रैकेट आया, इसको हमने Stack में यहाँ पर डाल दिया। अब जैसे ही इसकी क्लोजिंग ब्रैकेट आएगी वो इससे अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ से वैलिड नहीं हो रहा है, राइट। वो because ये वाला जो ब्रैकेट है और ये जो ब्रैकेट है वो दोनों क्लियरली मैच नहीं हो रहा है। तो यहाँ से यू कैन क्लियरली से कि इट इज नॉट वैलिड, ये वैलिड नहीं है, इट इज नॉट वैलिड. ये आपकी प्रॉब्लम है, बहुत ईजी प्रॉब्लम है। इस प्रॉब्लम को यूज करने के लिए हम सिंपली एक सूडा, मैं आपको सूडो कोड पे आपके यहाँ से बताऊंगा और फिर हम लोग देखेंगे कैसे हम इस सेम प्रॉब्लम को हम यूज कर सकते हैं मे बी बाय यूजिंग Java. ठीक है, Java का कोड मैं आपके यहाँ से बना दूंगा। तो करना क्या है, सबसे पहले आप एक Stack को बनाओ, ठीक है। फिर आपके पास हर एक जो कैरेक्टर आपके पास आ रहा है उसको रीड करो। अगर पहला जो ब्रैकेट है वो आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट है या फिर ये वाला ब्रैकेट है या फिर आपके पास ये वाला ब्रैकेट है, तो हम उसको Stack में पुश कर दो, राइट। अगर कहीं पर भी ऐसा नहीं है, आपके पास stack is completely empty somehow, तो क्लोजिंग ब्रैकेट अब तक आपके पास आई नहीं है तो आप बोल सकते हो it is false. Otherwise हमें करना यह है कि जैसे ही आपकी क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ पर आपके पास आएगी तो हम उसको Stack से रिमूव कर देंगे। दूसरे को भी हम लोग Stack में डालेंगे, उसको रिमूव कर देंगे and so on, and this how you will be able to solve this problem. अब मैं क्या करता हूँ, मैं सेम प्रॉब्लम को सॉल्व करता हूँ बाय यूजिंग ए Java. तो प्रॉब्लम मैं आपको रिकॉर्ड करता हूँ, then you will be able to, you know see how can I solve this problem, right. अगर आप उस प्रॉब्लम को आप यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले मैंने एक फंक्शंस यानी कि मेथड यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन है, एक क्लास है सॉल्यूशंस और वहाँ पर एक मेथड यहाँ से बनाया है इज वैलिड, जहाँ पर एक स्ट्रिंग गिवन है। तो स्ट्रिंग का मतलब है कि जो भी हमारे पास एक पूरी स्ट्रिंग्स या स्टेटमेंट यहाँ पर मिलेगी तो हमारे पास उस स्टेटमेंट को हमें यहाँ से सॉल्व करना है कि क्या जो पैरेंथेसिस है वो वैलिड है या फिर नहीं है। तो करने के लिए सबसे पहले हमें एक Stack को हमें यूज़ करना पड़ेगा और Stack पे हम कैरेक्टर्स को यूज़ करने वाले हैं। तो सिंपल सी प्रॉब्लम है, तो I am going to use a stack with characters और वहाँ पर हम आपको एक Stack को मैंने यहाँ से बना दिया है सिंपली, और उसी केस में I can say new stack, ठीक है। पहले स्टेटमेंट हमने यहाँ से यूज़ कर ली। अब करने के बाद हम एक फॉर लूप डिस्कस करेंगे। हमें करना यह है कि बार बार जो भी नया कैरेक्टर आना है हमें उसको रीड करना है, और रीड करने के लिए मैंने फॉर लूप को यहाँ से बना दिया है, यानी कि कुछ इस तरीके से for character C as S dot to character array, और इसको हमने क्लोजिंग ब्रैकेट हमने यहाँ से ले ली है, और हर लूप में हमें यही सेम स्टेटमेंट को यहाँ से यूज करने वाले हैं। तो हम लोग चेक करेंगे कि जो भी ओपनिंग ब्रैकेट होगी, अगर if it is character is a opening bracket इस तरीके से, ओके, और या फिर अगर जो कैरेक्टर जो है वो दूसरे ये वाली हमारे पास एक कैरेक्टर्स हैं, अपनी ओपनिंग ब्रैकेट इस तरीके से है, ठीक है, या फिर हमारे पास C is this, this next type, तो यानी कि इसके लिए हमें इस ओपनिंग ब्रैकेट को, जैसे ही हमारे पास इसमें से कोई भी ओपनिंग ब्रैकेट यहाँ पर आपके पास आएगी तो हमें इसको Stack में पुश कर देंगे, ठीक है। तो हम going to stack dot push with C.
अगर ऐसा नहीं है तो सिंपली बोल सकते हैं कि if this stack is empty, अगर ओपनिंग ब्रैकेट ही आपके पास एम्प्टी है उस केस में सिंपली रिटर्न फॉल्स। ठीक है, तो ये दो स्टेटमेंट यहाँ पर आपके पास आ गई। ठीक है, ये ओपनिंग ब्रैकेट है और अगर आपका Stack कंप्लीटली एम्प्टी है तो उस केस में लेंगे false, otherwise you can say character top, जो भी टॉप एलिमेंट है उसको हम लोग यहाँ से पॉप करेंगे। इफ सी जो है that is equal to your closing bracket and at the same time the top is not equal to this bracket, is not equal to this bracket, तो उस केस में या फिर हमें दूसरी स्टेटमेंट को यूज करेंगे, सेम स्टेटमेंट को यहाँ पर यूज करने वाले बिकॉज अलग अलग पैरेंथेसिस है ना, तो सबके लिए हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। ठीक है, तो यानी कि अगर ये आपके पास ये कर्ली ब्रैकेट है और उस केस में आपके पास अगर ओपनिंग ब्रैकेट यहाँ पर ही वो साथ साथ सेम ओपनिंग ब्रैकेट भी है, या फिर हम सेम स्टेटमेंट यूज करेंगे फॉर द लास्ट ब्रैकेट, तो सिंपली जस्ट रिटर्न फॉल्स। अगर ऐसा नहीं है तो हम लोग यहाँ से कर देंगे फॉल्स। ठीक है, तो पूरी स्टेटमेंट में पहला क्लोजिंग हो गया, दूसरी वाली ब्रैकेट भी यहाँ से हो गई है। तो इसको करने के बाद we can say return stack dot is empty and this is done I guess. एक बार फिर से देख लेते हैं यहाँ से मैंने क्या क्या किया है। ठीक है, पहले एक बार रन करके देख लेते हैं, फिर कुछ प्रॉब्लम होगी इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Some error, let me correct it. 13 15, ठीक है, 13 15 में कुछ एरर है। Yes, I think I take some extra bracket, तो मैंने एक एक्स्ट्रा ब्रैकेट जो है मैंने यहाँ से यूज कर दिया है। Let me correct it. Now I guess it should be fine. Okay, that's it. Let me try again.
Okay, so some error is there again. तो characters, stack character, yes, so I have to use capital character and you can see here, yes, तो सभी जो स्टेट केसेस है वो यहाँ से मैच हो रहा है, परफेक्टली फाइन। तो अगर फिर से देख लेते हैं यहाँ से मैंने क्या क्या किया है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हमने एक Stack को क्रिएट कर दिया और हमने जब तक आपके पास जितने भी कैरेक्टर्स आएंगे हमें हर एक कैरेक्टर्स को हमें पिक करना है। और जब भी आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट ये वाली है या फिर आपके पास कर्ली ओपनिंग ब्रैकेट है या फिर ये वाली ओपनिंग ब्रैकेट है, तो हम उसको Stack में यहाँ से डाल देंगे, ठीक है। और उसी तरीके से अगर आपके पास कहीं पर भी आ, ये जो लूप है, जो ब्रैकेट है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक एग्जिस्ट करता है, ठीक है। थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ ताकि दिख पाए। तो यहाँ से अगर आप देखने की कोशिश करेंगे कि अगर Stack इज एम्प्टी, ठीक है, तो उस केस में जस्ट रिटर्न फॉल्स। अदरवाइज अगर ऐसा नहीं है तो जब भी आपके पास एक क्लोजिंग ब्रैकेट आपके पास आएगी, चाहे ये वाली होगी या फिर ये वाली होगी, वो एग्जैक्टली मैच होनी चाहिए, राइट। यानी कि जो ओपनिंग ब्रैकेट है, क्लोजिंग ब्रैकेट जो है वो इसके ओपनिंग ब्रैकेट से मैच होनी चाहिए। ब्रैकेट जो है वो मैच नहीं कर रहा है तो वो फॉल्स करेगा, ठीक है। कहने का मतलब है कि ये जो स्टेटमेंट है top is not equal to this, कहने का मतलब है कहीं पर भी अगर आपके पास ऐसा है कि आपकी क्लोजिंग, जो क्लोजिंग ब्रैकेट जो है और वो इससे मैच नहीं हो रहा है, तब हम लोग बोलेंगे इट इज फॉल्स। और लास्ट में अगर एंड में अगर आपका Stack एम्प्टी है तो जस्ट रिटर्न ट्रू, ठीक है। फिर से बताता हूँ, सिर्फ एक ही छोटा सा इंटरेस्टिंग पार्ट है। हमने बोला है कि अगर आपके पास जो क्लोजिंग ब्रैकेट है, क्लोजिंग ब्रैकेट है वो अगर ओपनिंग ब्रैकेट से मैच नहीं कर रहा, वो सेम नहीं है, जैसे इधर देखोगे इस पूरे केस में ये जो स्टेटमेंट है कि जो क्लोजिंग ब्रैकेट है वो इसे मैच नहीं हो रहा है, then only return false. Otherwise अगर वो मैच हो रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तक ये, ये स्टेटमेंट यहाँ पर एग्जीक्यूट करेगा ही नहीं। And this is how you be able to solve this problem. I hope you understand this problem. Now let us see in the next video, and please subscribe to the channel and share with your friends also. Thank you so much.